अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा से बेलगाम के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे रमशा जो कि अच्छी भली कासिम साहब के बुलाने पर उनकी दावत पर गई थी, मगर ये शानी तो रंग में भंग डाल देता है और अच्छा हुआ कि अपनी असलियत भी निकाल देता है। उन्होंने जब दावत पे इतना एहतमाम किया तो वो जानबूझकर सब लोगों पर तंज करने लगा कि हमें नीचा दिखाने के लिए इतना एहतमाम किया है ना, हमने कभी खाया नहीं ना जैसे। और उसी वक्त बगैर दावत खाई वहां से चला आता है, रमशा को भी ले आता है और रमशा सबके सामने यूं शर्मिंदा ही हो गई, माफी भी मांग कर गई। अफनान ने भी ये सब कुछ सुन लिया। अब फ्रेश होने के बाद जब अफनान वापस आता है उसे तो बहुत ज्यादा गुस्सा था कि मैं इन सब लोगों को मना करता रहा कि रमशा की शादी शानी से ना करें। अब तो वो आकर सब पर गुस्से से आग बगूला होता है, बज़ाहिर अपने वालिद को मुखातिब करता है। अब तो आप लोगों को बाखूबी अंदाजा हो गया होगा कि रमशा जैसी लड़की का हाथ आपने किस जाहिल के हाथ में दे दिया। कासिम साहब तो बहुत ज्यादा शर्मिंदा हैं पहले से ही। अफनान को सच्चाई से बताते हैं कि मुझे हरगिज मालूम नहीं था कि शानी ऐसा लड़का है, मैं तो खुद उससे दो तीन बार मिला हूँ। ये सुनकर तो अफनान बहुत ज्यादा जज्बाती हो गया। तो मिलना था ना, तहकीक करनी थी। एक्सक्यूज भी करता है कि मैं जज्बाती हो गया, मगर वालिद को समझाता है अगर रमशा की जगह पे हमारे घर की कोई और लड़की होती तो उसके लिए जांच पड़ताल हम करते ना। अब इस गलती पर अलीजे की वालदा ही पर्दा देती हैं, जांच पड़ताल तो गैरों में की जाती है, वो तो वैसे भी रमशा के अपने थे। और साथ ही डटाई से ये भी झूठ बोलने लगी रमशा की अपनी मर्जी से हुई है। अलीजे बोल उठी, बल्कि तिलमिला उठी, तुम हम सबको क्यों ब्लेम कर रहे हो, इस सब में हमारा क्या कसूर है। अलीजे की इस तरह से जबान दराजी सुनकर तो कासिम साहब भी हैरान हुए। फिर अपने बेटे को देखते हैं। अफनान ने तो इस अलीजे को साफ कह दिया कि तुम मुझसे तमीज से बात करो, इस वक्त मेरा दिमाग वैसे भी बहुत ही खराब हुआ हुआ है। अब कासिम साहब ये भी नहीं चाहते थे कि मेरे बेटे और बहू के दरमियान में कुछ ऊंच नीच हो। अफनान तो बगैर किसी की कोई बात सुने यहाँ से नाराज होकर चला जाता है। खैर अब इन दोनों माँ बेटियों को क्या इनकी सर से तो बला टली। ये तो अफनान और कासिम साहब को बहुत ज्यादा पछतावा हो रहा है कि उस फूल जैसी बेटी को मैंने किस इंसान के हवाले कर दिया। मगर इस शानी की हरकतें और इसका बेरूप चेहरा तो अभी खुलना बाकी है और शानी को ये अंदाजा नहीं कि गलतियां सुधारी भी जा सकती हैं। यूं ही फिर कुछ वक्त बीतने के बाद ये शानी अपनी बाइक का रोना लेकर बैठ जाता है, अपने वालिद को कहता है अब तो अब्बा दोस्त भी मजाक उड़ाते हैं मेरी इस बाइक का। मगर ये वालिद तो बड़ा चिल करने लगा क्योंकि इसे मालूम जो है कि अपने बेटे को अब रास्ता क्या दिखाना है। रमशा से शादी भी तो यही सोच के ही करवाई थी, तो तुम्हारे पास कौन सा पैसों की कमी है, रमशा से बात करो, वो कासिम साहब से कहेगी और नई बाइक आ जाएगी। ये सुनकर शानी तो बहुत ही खुश होता है कि हाँ अब्बा ने बात तो ठीक की है, मगर ये मालूम नहीं कि अब्बा खुद कंजूस तो है ही, लालची भी है और अपने बेटे को भी इसी ट्रैक पे लगा ही दिया है। फिर यूं ही कुछ वक्त बीतने के बाद ये शानी समझ तो गया कि मैंने गेम कौन सी खेलनी है। रमशा को अपनी बातों और प्यार के झांसे में लेता है और उसे माजत करता है, उसका मूड ठीक करने की कोशिश करता है और यूं ही उससे प्यार मोहब्बत की बातें करता है। मगर ये रमशा को अंदाजा तो नहीं शानी का तम्मा क्या है, तो वक्त आने पर फिर ये अपनी बात कर ही देता है। रमशा वो कासिम साहब से तुम बात करो ना, हमें नई बाइक लेकर दें, देखो कितनी टूटी फूटी है।
वहाँ पर अफनान जो कि पहले से इस रमशा की वजह से बहुत ज्यादा परेशान है कि शानी के साथ रमशा बिल्कुल भी खुश नहीं, मगर अब जब अफनान और कासिम साहब के सामने इस शानी की ये डिमांड आएगी वो तो ये सुनकर और भी परेशान हो जाएंगे। मगर जब अलीज़े और उसकी वालदा को ये बात अगर मालूम हो भी गई, उन्होंने सिवाय इन बातों के कीड़े निकालने के और कुछ नहीं करना। बस अब उस रमशा की शादी हो गई, हमारी जान छोड़ दे। खैर रमशा तो कोशिश करेगी कि वो डिमांड कासिम साहब के सामने लेकर ही ना आए। हाँ ये अलग बात है कि शानी खुद ही अपने मुंह से कह दे। खैर अब शानी जो कि बड़ी चालाकी के साथ ये चाल चल रहा है, वो भी इस बाइक के लिए। रमशा से प्यार मोहब्बत की बातें करने के बाद उसे बाहर घुमाने फिराने ले आता है। एक रेस्टोरेंट में दोनों डिनर कर रहे थे, तभी इत्तेफाकन वहां पर आना इस अलीज़े और अफनान का भी हो जाता है। इन दोनों को एक साथ यहाँ पर एंजॉय करते हुए देखकर तो ये अलीज़े जल भुन जाती है। ये तो यहाँ पर एंजॉय कर रहे हैं और इनकी वजह से सब घर वाले परेशान बैठे हैं। अब अलीज़े की तो जिद थी कि इनके पास जाए और इन्हें खरी खरी सुनाए, मगर अफनान उसे यहाँ से ले जाने की कोशिश करता है कि वो अपना डिनर एंजॉय करने आए हैं, क्यों मिल लेते हैं, चलो यहाँ से अलीज़े कहीं और चलते हैं। अब ये सब देखकर अफनान कुछ तसल्ली में आता है, मगर इस अलीज़े की तो जेलसी खत्म नहीं होती। खैर ये तो अब किसी को अंदाजा नहीं कि शानी ये पापड़ बेल क्यों रहा है, वो भी सिर्फ इस बाइक के लिए। तो व्यूअर्स आपको क्या लगता है कि रमशा कासिम साहब से बाइक के मुतालिक बात करेगी या मुंह फाड़ के यही शानी डिमांड करेगा? मजीद ड्रामा रिव्यूज के लिए आप देखते रहिए Urdu tv.